गुजरात में अपनी सरकार के खिलाफ bjp विधायकों ने खोला मोर्चा। गुजरात bjp विधायकों की नाराजगी की असली वजह क्या है? क्या गुजरात bjp में सब कुछ ठीक है? ये एक ऐसा सवाल है जिसे bjp आलाकमान आगामी लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कतई नहीं सुनना चाहेंगे। लेकिन इन दिनों प्रदेश bjp में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। आलम यह है कि पार्टी के 3 विधायकों ने अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक bjp के 3 विधायक मधु श्रीवास्तव, केतन ईमानदार और योगेश पटेल ने बगावती रुख अख्तियार कर लिया है। मुख्यमंत्री vijay rupani के नेतृत्व वाली सरकार पर सवाल उठाते हुए इन तीनों विधायकों ने सूबे में बाबुओं का राज होने का आरोप लगाया। इन विधायकों की माने तो अधिकारियों के रवैये की वजह से कई विकास के काम अटके पड़े हैं। खबर है कि इन तीनों विधायकों ने बैठक के बाद सरकार के कामकाज से पार्टी के कई और विधायकों के नाराज होने का दावा किया। नाराज विधायकों की माने तो उनकी बातों को कोई तरजीह नहीं देता है। प्रशासन भी उनकी बातों को गंभीरता से नहीं लेता। हालांकि गुजरात की रूपाणी सरकार से किसी नेता की ये पहली नाराजगी नहीं है। समय समय पर डिप्टी सीएम नितिन पटेल के नाराज होने की खबरें भी सामने आती रहती है। आपको बता दें कि गुजरात में bjp 2 दशक से सत्तारूढ़ है। पार्टी सूबे में लगातार मजबूत हुई है। पिछले साल हुए विधानसभा चुनाव में bjp की सीटें घटी। bjp ने 99 सीटों पर जीत दर्ज की, वहीं कांग्रेस के खाते में 80 सीटें आई। bjp सरकार बनाने में तो कामयाब हो गई, लेकिन पार्टी के भीतर से उठने वाले विरोधी सुर सरकार की सेहत के लिए अच्छी खबर नहीं है। खासकर ऐसे वक्त में जब मुख्यमंत्री vijay rupani इन दिनों इजराइल के दौरे पर हैं। हालांकि पार्टी अपने नाराज विधायकों को मनाने में जुट गई है। ऐसे में ये देखने वाली बात होगी कि bjp अपने विधायकों की नाराजगी को दूर करने में कहां तक कामयाब होती है। India News Viral की रिपोर्ट।